एलियन इन्वेजन का ये गेम बनाना सीखते हैं। इस गेम में ये एलियंस जो हैं ये नीचे गिर रहे हैं और हमारे को कैनन से इनको शूट करना है। इसको हम डिफरेंट लेवल्स पे बनाना सीखेंगे। फर्स्ट लेवल पर केवल सिंपल गेम बनाएंगे, उसके बाद उसमें स्कोरिंग ऐड करेंगे, उसकी लुक्स जो हैं वो ज़्यादा प्रोफेशनल करेंगे और बाद में उसमें इवन लेवल्स वगैरह जो हैं वो ऐड कर सकते हैं। तो हम स्क्रैच ऑनलाइन पे जाके एक नया गेम क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक ब्लैक बैकग्राउंड बनाते हैं हमारे गेम का। तो अब हम स्प्राइट बनाते हैं और स्प्राइट हम ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर हमें प्रोफेशनल लुकिंग स्प्राइट बनानी है तो हम किसी ग्राफिक डिज़ाइन सॉफ्टवेयर में जाके वहाँ डिज़ाइन करके उसको पीएनजी इमेज की तरह सेव करके, ताकि जो हमारा बैकग्राउंड है वो ट्रांसपेरेंट रहे, हम स्क्रैच में ला सकते हैं। तो ये मैंने ऑलरेडी एक एलियन की यहाँ पर ये ड्राइंग बनाई है और अब इसको मैंने एक्सपोर्ट करके अपनी हार्ड ड्राइव में सेव किया है। तो उसको यहाँ लाने के लिए स्प्राइट में जाके अपलोड स्प्राइट क्लिक करके मैं एक ये एलियन जो है ये लेके आ रहा हूँ। अब ये बहुत बड़ा है तो इसको हम छोटा कर सकते हैं साइज़ में ताकि ये हमारे गेम के लायक रहे। इसके बाद हम एक और हमारे को स्प्राइट चाहिए जो है हमारी कैनन, और इसको हम पेंट करेंगे। नेक्स्ट स्प्राइट जो हमें चाहिए वो है एक बुलेट, तो वो भी हम पेंट करते हैं। तो अब हमारा बैकग्राउंड, एलियन की स्प्राइट, कैनन की स्प्राइट और बुलेट की स्प्राइट रेडी है। तो अब हम इस गेम की कोडिंग शुरू करते हैं। तो हम सबसे पहले कैनन की स्प्राइट पे जाके इसको कोड करते हैं। तो हम कैनन की स्प्राइट को क्या चाहते हैं कि ये लेफ़्ट और राइट मूव करे। तो लेफ़्ट और राइट मूव कराने के कई तरीके हैं कि हम इवेंट में जाके हम कह रहे हैं कि when right arrow is clicked, motion में जाके मूव टेन स्टेप्स। तो जब हम राइट एरो क्लिक करेंगे तो ये हमारी कैनन जो है ये राइट जा रही है। पर जैसा आप देख रहे हैं कि इसमें जो मोशन है वो, वो बहुत जर्की है। प्लस क्या होगा कि जब हम बुलेट इससे फायर कराएंगे तो एट वन टाइम एक ही चीज़ होगी, या तो वो मूव करेगी कैनन या बुलेट फायर करेगी। इसलिए ये बहुत अच्छा तरीका नहीं है मूव कराने का। इससे बेहतर एक तरीका है कि हम कहें कि जब तक राइट की प्रेस्ड है तब तक तो मूव टेन स्टेप्स और keep doing it till right key is not pressed. तो इसको हम कह रहे हैं कि कंट्रोल में जाकर कीप रिपीटिंग, तो till right arrow is pressed keep repeating move ten steps, तब तक रिपीट करते रहना जब तक कि राइट एरो को हम अनप्रेस नहीं कर देते हैं। तो ये हम सेंसिंग में जाकर फिर ले रहे हैं और यहाँ पर हमारे को मिलेगा when right arrow, पर ये भी कह रहा है राइट एरो प्रेस्ड, हम कह रहे हैं till right arrow not pressed. तो इस, इसलिए हमारे को ऑपरेटर पे जाकर एक नॉट की कमांड लेनी पड़ेगी। तो ये हमारे को स्मूथ मोशन मिल जाता है। सिमिलरली हम इसको डुप्लीकेट करके कह देते हैं कि till left arrow is pressed keep moving ten steps to the left यानी minus ten till left arrow is not pressed. तो अब हमारे को हमारी कैनन मिल गई जो कि smoothly left and right move कर रही है। तो इसके बाद हम एलियन की प्रोग्रामिंग करते हैं और एलियन हम क्या चाहते हैं कि एलियंस जो हैं वो ऊपर से नीचे गिरते रहें और वो हाइट यानी वाई एक्सिस में तो यहीं पर रहें पर एक्स एक्सिस में रैंडमली इधर उधर जनरेट हों और जनरेट होके फिर नीचे गिरते रहें। तो जनरेट करने के लिए हमारे पास Scratch में एक कमांड है create a clone of myself. Clone मतलब कॉपी। और हम कह क्या रहे हैं कि क्योंकि ये हम एलियन की हम बात कर रहे हैं तो हम कह रहे हैं इवेंट्स में जाके when green flag is pressed forever keep creating clones of myself. तो जैसे ही हम यहाँ पे ग्रीन एरो प्रेस करते हैं तो इसके क्लोन्स बन रहे हैं, आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं क्योंकि वो एक के ऊपर एक बन रहे हैं। और ये देखने के लिए कि इसके वाकई में बहुत सारे क्लोन्स बन रहे हैं, आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पे जाता हूँ मोशन पे और यहाँ कह देता हूँ कि क्लोन्स बना के रैंडम पोजीशन पे जाना, then you will see continuously बहुत सारी इसकी कॉपीज़ बन रही हैं। तो हमें कॉपीज़ बनाना तो आ गया। अब हम चाहते हैं जब ये कॉपीज़ बन जाएं तो ये नीचे गिरें, ऐसे कि ये एक्स एक्सिस पे रैंडम पे जनरेट हो पर वाई एक्सिस में यहीं रहें। तो इसके लिए हम वापस कंट्रोल में जाते हैं और फिर हम कहते हैं कि when I start as a clone. तो जब भी हम क्लोन बनाते हैं फिर क्लोन की प्रोग्रामिंग के लिए हमें ये कमांड लानी पड़ती है when I start as a clone. तो when I start as a clone में जाके हम कह रहे हैं रिपीट अंटिल, कि रिपीट क्या करते रहना कि नीचे आना, which means कि वाई की वैल्यू चेंज हो रही है। तो हम मोशन में जाके कह रहे हैं repeat until, repeat what, change y by ten and keep doing this till you hit this edge. तो ये एज की सेंसिंग हमें कहाँ मिलती है, ये हमें यहाँ सेंसिंग में मिलती है, ड्रॉप डाउन करके एज। तो हम कह रहे हैं कि when I start as a clone repeat until touching this edge. Y की वैल्यू यहाँ हमें माइनस टेन डालनी है क्योंकि हमें नीचे लाना है। तो इसको हम टेस्ट करके देख सकते हैं, एलियन जो है क्लोन्स जनरेट हो रहे हैं और नीचे की तरफ गिर रहे हैं। अब हम क्या चाहते हैं कि जब ये क्लोन जनरेट हों तो ये एक्स एक्सिस में रैंडमली यहाँ से यहाँ कहीं पे भी हो जाएं। तो हम इसके लिए कहाँ जाते हैं, हमारे पास मोशन में है go to X and Y.
तो हम यहाँ कहते हैं कि when I start as a clone go to X and Y positions. कौन सी पोजीशन? तो वाई तो ठीक है, ये वाई वन फिफ्टी सिक्स की यहाँ वैल्यू है तो वाई तो यही है, पर एक्स में हम चाहते हैं कहीं भी रैंडम पर आए। तो रैंडम में हमारे को ऑपरेटर्स में ये रैंडम एक फंक्शन मिलता है और हम यहाँ पे ये रैंडम फंक्शन ला रहे हैं और Scratch में एक्स एक्सिस जो है ये माइनस टू फोर्टी से लेके प्लस टू फोर्टी तक जाती है। तो हम यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि एक्स की जो वैल्यू है वो रैंडमली कहीं शुरू करना between minus two forty and plus two forty. अगर अब हम टेस्ट करते हैं तो ये हमारे जो क्लोन्स हैं ये रैंडमली जनरेट हो रहे हैं और नीचे गिर रहे हैं, पर ये नीचे आके सब स्टैकअप होते जा रहे हैं। तो एक चीज़ तो हमें ये कहनी है कि जब एज पे आ जाओ तो क्या करना, तो हमारे को वापस कंट्रोल में एक और मिलता है डिलीट this clone, कि नीचे आना और गायब हो जाना। तो अब ये नीचे आके जो क्लोन्स हैं ये गायब हो जाएंगे। तो ये तो हमारे क्लोन्स नीचे आने लगे, पर ये गेम खेलने लायक नहीं है क्योंकि ये क्लोन्स इतनी ज़्यादा फास्ट जनरेट हो रहे हैं कि हम इतनी फास्ट इनको मार नहीं सकते हैं। तो इसलिए हम यहाँ पे फॉरएवर पे जाके एक वेट का ब्लॉक डाल देते हैं कि नया क्लोन जनरेट करने से पहले एक सेकेंड वेट करना। तो अब हम क्या कह रहे हैं कि when green flag is clicked forever create clone of myself, wait for one second, then create another clone, wait for one second, create another clone. तो अगर अब हम देख रहे हैं तो ये हमारे जो क्लोन्स हैं ये अब एक एक, एक सेकेंड की वेट करके ये नीचे गिर रहे हैं। अब हमारे को कुछ दो चीज़ें करनी है। एक तो ये कि जो ये हमारा ओरिजिनल स्प्राइट है हमें इसको हाइड करना है, तो हम इस ओरिजिनल स्प्राइट को लेके इसको हाइड कर देते हैं, पर अब जो है वो क्लोन्स भी नहीं दिखाई देंगे। इसलिए हमारे को यहाँ कहना है कि ओरिजिनल स्प्राइट तो हाइड हो गया, पर जब क्लोन की तरह स्टार्ट हो तो वापस लुक्स में जाके हम सबसे पहले कहते हैं शो। तो अब जो है ये हमारे स्प्राइट्स थोड़ी थोड़ी देर में नीचे आ रहे हैं और हमारे को इनको शूट करना होगा, पर ये अभी भी बहुत फास्ट गिर रहे हैं, तो ये इसकी स्पीड हम यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप गेम आसान बनाना चाहो तो इसकी कोई कम वैल्यू डाल दो, जैसे माइनस थ्री, तो माइनस थ्री मैं डालूंगा तो ये जो स्प्राइट्स हैं ये धीरे धीरे गिरेंगे और इनको मारना आसान होगा। और अगर मैं इसी की स्पीड थोड़ी तेज़ कर दूंगा लाइक माइनस फाइव, तो यही थोड़ी फास्ट गिरेंगे। और इस कॉन्सेप्ट को हम बाद में लेवल्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं कि लेवल वन में वो धीरे गिरें और जब दस मर जाएं तो लेवल टू शुरू हो जाए और फिर वो ज़्यादा फास्ट गिरें। तो अभी हम यहाँ तक आ गए हैं कि हमारी एक कैनन है वो लेफ्ट एंड राइट मूव कर रही है और हमारा हमारा एलियन है जो कि रैंडम पोजीशंस पे अपीयर हो रहा है और नीचे आ रहा है। अब हमारे को बुलेट की प्रोग्रामिंग करनी है सच that कि ये बुलेट कैनन से शूट हो और उसके बाद हम कोलिजन डिटेक्शन करेंगे कि ये एलियन को टच हो तो एलियन मर जाए।
तो हम चाहते क्या हैं कि बुलेट फायर हो जब हम स्पेस बार दबाएँ। तो सबसे पहले तो इसके लिए हम इवेंट्स में जाके कह रहे हैं कि when space key is pressed, और बुलेट में भी हम क्या चाहते हैं कि बुलेट की जितनी बार स्पेस की प्रेस हो उतनी बार एक क्लोन जो है, एक कॉपी जो है वो जनरेट हो जाए। तो हम कंट्रोल्स में जाके कह देते हैं create a clone of myself, और जब भी हम क्रिएट अ क्लोन कहते हैं तो हमें प्रोग्रामिंग करनी पड़ती है when I start as a clone. So when I start as a clone, सबसे पहले तो हमें क्या करना है कि ये बुलेट को कैनन से अटैच करना है। तो ये हमारे को मिलेगा मोशन में जाके गो टू रैंडम पोजीशन। अगर हम ड्रॉप डाउन खोलते हैं तो ये यहाँ हमारे को सारी स्प्राइट्स बताता है, और हम कह रहे हैं कि गो टू स्प्राइट 1। एक्चुअली ये स्प्राइट 1 को हम कैनन लिख देते हैं, स्प्राइट 1 2 वगैरह याद करना आसान नहीं है, तो वैसे ही हम इसका नाम रख देते हैं बुलेट। तो अब हम क्या कह रहे हैं कि when I start as a clone go to cannon. तो अब जैसे ही मैं स्पेस बार दबाता हूँ तो उसका जो क्लोन है वो हमारी उस पोजीशन पर आ गया है। तो अब इसके बाद हम कह रहे हैं कि when I start as a clone, अब हमारे को इसको फायर करना है, यानी कि ये स्पेस बार दबी, क्लोन बना और क्लोन को अपने आप ऊपर जाना है। तो ऊपर जाने का मतलब है हमारे को इसको वाई में इंक्रीमेंट करना है। तो हम जाते हैं मोशन में ही और हम कहते हैं चेंज वाई बाय 10, और कब तक करना कि रिपीट करते रहना जब तक कि या तो एलियन को छू जाए या फिर एज को छू जाए। तो पहले एज की प्रोग्रामिंग करते हैं। कंट्रोल में जाके रिपीट अंटिल, सेंसिंग में जाके touching edge, change Y by 10। तो अब हमारी बुलेट्स जो हैं वो फायर कर रही हैं और हम कैनन को मूव करते हैं तब भी ये फायर करती हैं और कैनन को मूव करते करते भी ये फायर करती हैं। अब यहाँ पर भी यही प्रॉब्लम है कि ये बुलेट्स ऊपर डिसअपियर नहीं हो रही हैं, तो यहाँ हमें क्या करना पड़ेगा, फिर से कंट्रोल में जाके कि जब ये सब चीज़ें हो जाएं change Y by 10, repeat until touching edge and then delete this clone. तो अब जो हमारा बुलेट है वो ऊपर फायर हो रही है और जब एज पे पहुंच रही है तो वो डिसअपियर हो जा रही है। अगेन बुलेट की कितनी स्पीड रखनी है वो सब हम किस वाई को किस वैल्यू से चेंज कर रहे हैं उससे कंट्रोल कर सकते हैं। पर अभी भी यहाँ पे वही ओरिजिनल जो हमारी बुलेट की स्प्राइट थी वो दिखाई दे रही है, तो इसको जाके हम हाइड कर देते हैं और फिर हम लुक्स में जाके कहते हैं कि when you start as a clone show. तो अब हमारा जो बुलेट्स हैं वो ठीक से दिख रही हैं और जो ओरिजिनल बुलेट है वो हाइड हो गई है। तो अब नेक्स्ट चीज़ बनाते हैं कोलिजन डिटेक्शन, कि जब ये बुलेट स्पेस इन्वेडर को हिट करे तो क्या हो। अगेन हम क्लोन की प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, तो पहले कंट्रोल में जाके हम लाते हैं कि when I start as a clone. When I start as a clone हमें डिटेक्ट करना है कोलिजन और हमें ये फॉरएवर डिटेक्ट करना है, तो हम जाके फॉरएवर का एक लूप लाते हैं और कंडीशन हमें क्या चेक करनी है कि सेंसिंग में जाके if touching बुलेट। तो इफ़ टचिंग बुलेट क्या करो, क्योंकि ये क्लोन है तो क्लोन को जाके हमें डिसअपियर कराना है, तो हम कह देते हैं डिलीट दिस क्लोन। तो अब अगर हम बना रहे हैं तो हमारा ये एक बेसिक Shooting Game इस तरीके से तैयार हो गया कि हम एलियंस जो आ रहे हैं इनको हम मार सकते हैं। अब एक फाइनल चीज़ यहाँ पे करते हैं कि गेम ख़त्म कब होगा। तो गेम ख़त्म होगा कि अगर जो एलियन गिर रहा है वो हमारी कैनन को टच कर जाए। तो हम कैनन पे जाते हैं और कैनन पे जाके हम प्रोग्रामिंग करते हैं। When green flag is clicked, हमारे को कोलिजन की कंडीशन चेक करनी है, तो अगेन कंट्रोल में जाके फॉरएवर चेक करना क्या कि इफ़ सेंसिंग में जाके टचिंग स्पेस इन्वेडर, यानी ये रेड स्प्राइट हमारी, तब क्या करना कि हम कह रहे हैं गेम ख़त्म। अगर वहाँ पर आ गया तो गेम ख़त्म। तो हम कंट्रोल में जाके ये ले आते हैं स्टॉप ऑल। तो अब अगर हम गेम खेलते हैं तो हम एलियंस को जो है शूट कर सकते हैं और अगर ये कोलिजन हो जाएगा तो हमारा गेम ख़त्म। नेक्स्ट एपिसोड में इस गेम को और इम्प्रूव करते हैं कि जैसे अभी क्या हो रहा है कि जब ये बुलेट फायर हो रही है तो ये एलियन के थ्रू निकल जा रही है, तो हम ये सब चीज़ें ठीक करेंगे कि ये एलियन के थ्रू ना जाए। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली हम इसमें ऐड करते हैं स्कोरिंग। मे बी थोड़ा और इंटरेस्टिंग गेम बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि अगर हम एलियन को नहीं मार पाए तो हम कोई लाइव्स की कॉन्सेप्ट ले आएंगे कि अगर पांच एलियन मान लो हम नहीं मार पाए और वो नीचे आ गए तब भी गेम ख़त्म हो जाएगा। ये सब अगले एपिसोड्स में।